नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में बात करेंगे कि आप हमने डिजिटल प्यानों को किस तरीके से मोबाइल से कनेट करके आप मोबाइल से हाई कॉलिटी में रिकोर्ड कर सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले आपको चीए एक ओडियो स्प्लिटर थ्री पॉल का जिसमें जो उपर है वो थ्री होने चीए और फिर आपको चीए एक 3.5 mm रूट रूट के बल कुछ इस तरीके की और कीबोर्ड को कनेट करने के लिए आपको सबसे पहले चीए एक जेक कनवर्टर और सबसे में आपको चीए एक ओडियो स्प्लिटर और जिसमें ध्यान रखिए कि 4 पॉल रने चीए कुछ इस तरीके के नहीं तो आपका फॉन करेंट नहीं हो पाएगा और आपको इसमें से कुछ भी खरीदना है तो निचे डिस्क्रिशन में लिंक है आप चाहिए तो आप इन प्रोड जिसमें तो सबसे पहले हम अपने फर्स्ट और लगाएंगे जो ऑडियो स्प्लिटर में लगेगा तो जो स्प्लिटर का दूसरा पॉइंट है उसमें हम एक्स्टा और लगा सकते हैं जिससे जो अगर आपके पास कोई भी एंप्लिफार या स्पिकर होगा तो आप अपने क करवार इस घूँशरा चाहिछ नब सब्सक्राइब करेंगे靡 दभी हम जो अपने की बोर्ड को अपने फोन से रिकोड कर पाएंगे वह हमें इन हैटस phone में सुनाई देगा तो अब हम अपने phone में audio recorder का application open करते हैं और फिर यसे जो audio collector है phone को उससे connect करते हैं इस तरह के से तो आप recording on करके check करते हैं कि record हो रहा है की नहीं तो अब हम रिकोर्डिंग बंद करके देखते हैं तो यह जुगाड काम कर रहा है तो आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको जानना है कि आप अपने पीसी कंप्यूटर से किस तरीके से अपने पियानो को हाई कोलीटी में रिकोड कर सकते हैं तो उसके जवाब देने की पूरी कोसिस करूँगा तो होप आपको पसंद आया होगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय मात आगी